अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my YouTube channel. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ शर्ट का डिज़ाइन शेयर करूंगी। सबसे पहले मेरे पास ये शर्ट का फ्रंट साइड है। ये नेक मैंने इससे पहले वाली वीडियो पे बनाना सिखाया है आप लोगों को। अगर देखना है तो वीडियो मेरे चैनल पे मौजूद है, वहाँ से आप देख सकते हैं। उसके बाद ये बैक साइड है, ये हमने कट लगाया है हुक बनाने के लिए। अब मैं आपको बैक नेक किस तरह बनाते हैं वहाँ से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले वीडियो को बैक नेक को बनाना सिखाऊंगी। ये एक मैंने पट्टी ली है और ये इस तरीके से पूरे पट्टियाँ ली हैं, यानी कि आड़ी पट्टी। अब जो हमने ये पीस लिया था फैब्रिक का, इसे इस तरीके से रखेंगे और इसके ऊपर कमीज़ के बैक के पीस को रखेंगे, सिलाई लगाएंगे। थोड़ा सा गैप रखकर बस सिलाई लगा लेना है, बहुत ज़्यादा गैप नहीं, बारीक सी। ये देखें इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है हमें। अब सिलाई लगाने के बाद मैं सेंटर में कट लगा लूँगी। ऑलरेडी जहाँ पर कट है उस पर ही हम दोबारा कट लगा लेंगे। और इस जो ये जो कपड़ा हमने अटैच किया है ये भी एक्स्ट्रा कट कर लेंगे यहाँ से। इसे हम फ्लिप कर लेंगे, यानी कि पूरा पीछे की तरफ पलट लेंगे। अब पलटने के बाद इसके ऊपर एक मैं सिलाई लगा लूँगी ताकि ये अच्छी तरह फिक्स हो जाए। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ये वाली सिलाई नहीं भी लगाएं और डायरेक्ट पीछे इस पट्टी को फोल्ड कर लें। ठीक है, इस तरीके से हमने सिलाई लगा ली है। अब मैं इसे पीछे की साइड से इस तरीके से फोल्ड करूंगी और सिलाई लगा लूँगी। मैंने जो पहले सिलाई लगाई थी, आप उस सिलाई को स्किप करें और डायरेक्ट ये वाली सिलाई भी लगा सकते हैं। इस तरीके से हम सिलाई लगा लेंगे। अब जो मैंने उरे पट्टियाँ ली हैं उसे मैं ये जो राउंड वाला हिस्सा है गले का, इस पे ऊपर अटैच कर लूँगी। दोनों साइडों पे हम अटैच कर लेंगे इसे। इस तरह से हम अटैच कर लेंगे और जो भी एक्स्ट्रा होगा उसे हम कट कर लेंगे।
ये देखिए, इस तरह से हमने कट कर लिया है। अब इसे मैं फोल्ड करूँगी ऑलमोस्ट हाफ इंचेस इस तरीके से रखेंगे हम और इस तरीके से फोल्ड कर कर अब इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। दूसरे साइड पे भी इसी तरह मैं सिलाई लगा लूँगी। अब मैंने फ्रंट का नेक लिया है और दोनों के शोल्डर को, फ्रंट एंड बैक के शोल्डर को आपस में अटैच कर लूँगी। ये देखिए, हमने जो पट्टी निकाली थी बाहर हाफ इंच, उसको छोड़ के हमें अटैच करना है शोल्डर को। दोनों साइड के शोल्डर को अटैच किया। अब ये देखें, अब इस तरीके से जो हमारा ये ये साइड है, इसको मैं बैक नेक की तरफ फोल्ड करूँगी और इस तरीके से फोल्ड करके सिलाई लगाऊंगी। ये देखिए, इस तरीके से दूसरी साइड पे भी इसी तरह लगा लेंगे। ये देखें, हमने बैक नेक कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद ये लेस ली है, आर्मोल की साइड से हम ये लेस अटैच करेंगे शर्ट पे इस तरीके से। बिल्कुल स्ट्रेट अटैच नहीं करना, हल्का सा आर्मोल से राउंड करते हुए फिर हम सीधी अटैच करेंगे ये लेस को। दूसरी साइड पे भी इसी तरह अटैच कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमने दोनों साइडों पे लेस अटैच कर ली है। अब शर्ट जो है लेंथ में छोटी है, मैं सबसे पहले यहाँ पर लेस लगाऊंगी इस तरीके से। अब लेस अटैच करने के बाद मैं यहाँ पर फाइव इंच का फैब्रिक लूँगी और नीचे इस तरीके से इसको रखकर अटैच कर लूँगी इसके साथ। इसके ऊपर आप इस तरह सिलाई लगाते जाएंगे और ये बॉर्डर को हम शर्ट के साथ अटैच कर लेंगे। ये देखिए, अटैच कर लिया है। अब इसके बाद मैं दोबारा से लेस लूँगी और एक इंच के गैप पे इस लेस को अटैच करूँगी दामन में। इस तरीके से हमने लेस अटैच किया है। अब बैक साइड से इसे हम फोल्ड कर लेंगे दामन को। ये जो शर्ट है ये दो से तीन साल की बच्ची का साइज़ है और मैंने साइज़ मेजरमेंट नहीं बताया है, ना कटिंग करना। मेरे पास और बहुत सारी वीडियो मौजूद है चैनल पे जिसमें मैंने दो से तीन साल की बच्ची का साइज़ बताया है कि किस तरह कटिंग और स्टिचिंग करते हैं डिटेल में। अगर आपको जानना है तो आप कमेंट कर लें, मैं आपको बता दूंगी दोबारा से। अब ये स्लीव्स ली है और इसके एंड पे भी हमने ये इस तरह से लेस अटैच कर लिया है। अब स्लीव्स को हम आर्मोल पे अटैच कर लेंगे।
मेरे चैनल पे आपको डिटेल में कटिंग और स्टिचिंग दोनों की वीडियो मौजूद है कि किस तरह हम बच्चों के कपड़ों को कटिंग करते हैं और स्टिचिंग करते हैं। अब इसके बाद हम स्लीव्स की फिटिंग का निशान लगाएंगे और सिलाई कर लेंगे इस तरीके से। स्लीव्स की सिलाई करते हुए हम फिटिंग की भी सिलाई लगा लेंगे। और इसके बाद हम चाक के पास इसे स्टॉप कर लेंगे। अब हम चाक फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, हमने चाक फोल्ड कर लिया है और इस तरीके से हमारा डिज़ाइन बनकर रेडी हो गया है। उम्मीद है आपको ये डिज़ाइन पसंद आया होगा। ये देखिए, आप चाहें तो नेक पे इस तरीके से यहाँ पर बटन भी अटैच कर सकते हैं। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें, मज़ीद वीडियो के चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।